हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल SMART STUDY में स्वागत है। आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर 12 करेंगे, जो कि क्लास सेवेंथ की है और विषय है सामाजिक विज्ञान इतिहास। ये वर्कशीट 1 सितंबर 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट दिल्ली के सुल्तान। देखिए क्या दिया गया आज की वर्कशीट में। यहाँ पे कुछ पिक्चर्स दी गई हैं बेटा, ये देखिए। कुव्वत अल इस्लाम जामा मस्जिद, बेगमपुरी मस्जिद, मोठ मस्जिद, जमाली कमाली मस्जिद। देखिए यहाँ पे काफ़ी पिक्चर्स दी गई हैं, अलग-अलग मस्जिद के बारे में यहाँ पे दिखाया गया है। उपरोक्त चित्र में दी गई मस्जिद के निर्माण काल, उससे जुड़ी अन्य जानकारी अपनी पाठ्य पुस्तक की सहायता से एकत्रित कीजिए। तो बेटा ये काम आपका है। इसमें आपको क्या करना है बच्चे, अपनी नोटबुक्स में अपनी जो आपकी पाठ्य पुस्तक दी गई है उसमें इनके बारे में दिया गया है, तो आपको वहाँ से इसके बारे में जानकारी एकत्रित करके अपनी नोटबुक में लिखना है। ठीक है स्टूडेंट, तो ये काम आप खुद करिएगा। आगे देखते हैं वर्कशीट में क्या समझाया गया है बेटा। क्वेश्चन आंसर हम करेंगे, बाकी क्वेश्चन आंसर जो वर्कशीट में दिया गया है उसे समझते हैं। दिल्ली के आरंभिक सुल्तान विशेषकर इल्तुतमिश सामंतों और जमींदारों के स्थान पर अपने विशेष गुलामों को सूबेदार नियुक्ति करना अधिक पसंद करते थे। जो तो क्या कहा जा रहा है, दिल्ली के जो आरंभिक सुल्तान थे विशेषकर जो इल्तुतमिश थे वो क्या करते थे, सामंतों और जमींदारों के स्थान पर, मतलब उनको क्या जामन, जो सामंतों और जो जमींदारों के स्थान पर वो क्या करते थे, अपने विशेष गुलामों को ही सूबेदार रखना उन्हें ज़्यादा अच्छा लगता था। इन गुलामों को फारसी में बंदगा, इनको क्या कहा जाता है, बंदगा कहा जाता है। इन्हें सैनिक सेवा के लिए खरीदा जाता था। तो देखो क्या कहा उन्होंने, क्या कहा, जो गुलाम थे उन्हें वो क्या करते थे, सूबेदार रखते थे। अब गुलाम तो गुलाम जैसा काम करेगा ना, सूबेदार रखते थे और इन्हें क्या कहा जाता था, बंदगा कहा जाता था और ये सैनिक सेवा के लिए खरीदे जाते थे। खलजी तथा तुगलक शासक बंदगा का इस्तेमाल करते रहे और साथ ही अपने आश्रित निम्न वर्ग के लोगों को भी ऊंचे राजनीतिक पदों पर बैठाते रहे। अब देखो खलजी और तुगलक शासकों ने क्या किया, ये बंदगा का उपयोग करते रहे, मतलब सूबेदार उन्हें बनाते रहे और अपने अपने पे आश्रित जो निम्न वर्ग के लोग थे उन्हें ऊंचे पदों पर बैठाते रहे। ऐसे लोगों को सेनापति और सूबेदार जैसे पद दिए जाते थे। जो निम्न वर्ग के लोग थे उन्हें कौन से पद दिए जाते थे, सेनापति और सूबेदार जैसे पद दिए जाते थे। गुलाम और आश्रित अन्य मालिक मालिकों और संरक्षकों के प्रति वफादार होते थे। जो ये गुलाम बंदगा थे ये क्या थे, जो एक तो दूसरे जो राजा महाराजा थे, जो सल्तनत थे उन पे क्या थे, सुल्तान थे उनके ऊपर क्या थे, आश्रित थे, और ये क्या थे, मालिकों और संरक्षक के प्रति वफादार थे, मगर उनके उत्तराधिकारियों के प्रति नहीं थे। नए सुल्तानों के अपने नौकर होते थे। फलस्वरूप नए शासकों के सिंहासन पर बैठते ही प्राय नए और पुराने सरदारों में टकराहट शुरू हो जाती थी। तो देखो क्या कह रहे हैं, ये अपने मालिकों के प्रति तो वफादार होते थे, लेकिन मतलब कि जैसे कि राजा का बेटा राजा बनेगा तो उसके बाद जो उनका बेटा बना है राजा, तो उसके लिए वो ज़रूरी नहीं है, उनके उत्तराधिकारों के लिए वो नहीं होते थे। सुल्तानों के अपने नौकर, सुल्तानों के पास अपने नौकर होते थे। विशेषकर क्या होता था, नए जो सिंहासन पर नए बैठते थे तो नए और पुराने शासकों के बीच में क्या हो जाती थी, थोड़ी टकराहट शुरू हो जाती थी। सुल्तानों की तरह खलजी और तुगलक शासकों ने भी सेना नायकों को भिन्न भिन्न आकार के इलाकों के सूबेदार के रूप में नियुक्त किया। सुल्तानों की तरह खलजी और तुगलक के शासक थे, जिसे सुल्तानों ने किया उसी तरह सुल्तानों की तरह खलजी और तुगलक शासक के जो सेना नायक थे उन्होंने भी भिन्न भिन्न आकार के इलाकों के सूबेदार के रूप में नियुक्त किया। उन्होंने भी क्या किया, भिन्न भिन्न जो आकार के इलाकों के सूबेदार को भिन्न भिन्न जैसे कि इलाके थे उनमें अलग अलग सूबेदार को नियुक्त किया। ये इलाके इक्ता कहलाते थे। उन्होंने क्या किया, जैसे डिसाइड कर लिया कि इस एरिया का ये सूबेदार होगा, इस एरिया का ये सूबेदार होगा, तो इस इन इलाकों को क्या कहा जाता था, इक्ता कहलाते थे। इन्हें संभालने वाले इक्तादार या मुक्ति कहे जाते थे। जो इन्हें संभालता था उन्हें हम क्या कहते थे, इक्तादार या मुक्ति कहे जाते थे। नेक्स्ट देखिए क्या लिखा है, मुक्ति। अब मुक्ति के बारे में बताया गया है कि मुक्ति क्या है। एक सेकेंड बच्चा देखते हैं। हाँ, अब हम देखते हैं कि मुक्ति क्या है। मुक्ति का फर्ज था कि सैनिक, अब देखो यहाँ पे हमने अभी देखा कि मुक्ति किसे कहा गया, उन्होंने क्या सुना, कुछ इलाके बना दिए और उन्हें संभालने के लिए इक्तादार या मुक्ति बनाए गए। अब इन मुक्ति का क्या काम होता था, मुक्ति का काम होता था सैनिक अभियानों का नेतृत्व करना। जो सैनिक थे उनके अभियानों का नेतृत्व करना, अपने इक्तों के में कानून और व्यवस्था बनाए रखना। मतलब देखो ये एरिया दे दिया उनको, अब इसमें जितना भी सैनिक अभियान है उसका काम कौन करेगा, मुक्ति करेगा, या हम इसे बोल देंगे इक्तादार करेगा। इसके अलावा यहाँ पे कानून और व्यवस्था बनी रहे, इसका काम भी कौन होगा, इक्तादार करेगा। अपने सैनिक सेवाओं के बदलते वेतन के रूप में मुक्ति अपने इलाकों में राजस्व की वसूली करेंगे। जो राजस्व की वसूली करनी होती थी उसका काम कौन करेंगे, इक्तादार करेंगे। राजस्व के रूप में मिली रकम से वे अपने सैनिकों को तनख्वाह भी देते थे। अब वो क्या करते थे, मेन उन्होंने बना दिया एक इक्तादार, उस उन्होंने क्या बनाया, अपने सैनिक बना दिए। तो अब जो राजस्व से जो भी उनको पैसा मिलता था उससे वो क्या करते थे, उनको जो सैनिक थे उन्हें तनख्वाह भी देते थे। नेक्स्ट देखिए क्या, मुक्ति लोगों पर काबू रखने का सबसे प्रभावी तरीका यह था कि उनका पद वंश परंपरा से न चले और उन्हें कोई भी इक्ता थोड़े थोड़े समय में मिले, जिसके बाद उनका स्थानांतरण कर दिया जाता था। अब देखो जो सुल्तान थे उन्होंने क्या सोचा कि भाई अगर एक एरिए पर मान लो कि ये अलग अलग एरिया है, ठीक है, यहाँ पे क्या दिया कि भाई कुछ टाइम लंबे टाइम तक इक्ता छोड़ दिया तो क्या होगा, धीरे धीरे उसका राजस्व बढ़ जाएगा, उसका मतलब सब लोग उससे डरने लग जाएंगे। तो क्या करते थे कि उनका पद वंश परंपरा से नहीं चलता था। एक तो ऐसा नहीं था कि अगर यहाँ पे कोई इक्तादार है तो उसका बेटा भी आगे इक्तादार बनेगा, ऐसा नहीं था। और कोई भी इक्ता थोड़े थोड़े समय के लिए मिले, मतलब उनको कोई भी इक्ता जो इक्तादार था उनको जो भी इक्ता है, जो उनका इलाका है वो थोड़े टाइम के लिए मिले, मतलब कि थोड़ा टाइम के लिए यहाँ ट्रांस, इनको एक जगह से दूसरी जगह क्या कर दिया जाता था, ट्रांसफ़र कर दिया जाता था।
अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद तुगलक के शासनकाल में नौकरी कट, के कठोर नियमों का सख्ती से पालन किया जाता था। तो अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद तुगलक के समय क्या किया जाता था बेटा? नौकरी का कठोर नियमों के साथ पालन किया जाता था। अब देखिए आगे क्या दिया गया है। अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में भू राजस्व के निर्धारण और वसूली के कार्य को राज्य अपने नियंत्रण में ले लिया था। अब देखो अलाउद्दीन खिलजी के समय, शासनकाल के समय क्या होता, जो भू राजस्व के निर्धारण मतलब भू जो भूमि है, जो भी इस राजस्व में जो भी भूमि आती है, मतलब जो उस एरिया में भूमि आती है और जो वसूली का कार्य है उसको राज्य के नियंत्रण में ले लिया गया था। स्थानीय सामंतों से कर लगाने का अधिकार छीन लिया गया था। जो वहाँ के स्थानीय लोग थे, जो सीमांत थे, जो सूबेदार थे, उनसे क्या किया गया था, वहाँ से कर लगाने का अधिकार छीन लिया गया था। स्वयं उन्हें कर देने के लिए बाध्य किया गया और उन्हें कहा गया भाई आप, आप भी कर देंगे। उस समय तीन तरह के कर लिए जाते थे। कृषि पर जिसे खराज कहा जाता था, जो किसान की उपज का लगभग पचास प्रतिशत होता था। एक तो कृषि पर लेते थे, दूसरा मवेशियों पर लेते थे और घरों पर लेते थे। तो ये थे जो अलाउद्दीन खिलजी के कर व्यवस्था की विशेषताएं थी। देखो एक तो क्या किया कि भूमि से रिलेटेड और वसूली से रिलेटेड जितने कार्य थे उन पर कर लगा दिया, राज्य के नियंत्रण में कर दिया। जो स्थानीय सीमांत थे उनको कर देने का अधिकार, जो कर लेते थे उनसे छीन लिया गया और उन्हें भी कहा गया भी तुम भी कर दोगे। कर का मतलब टैक्स है यहाँ से, ठीक है। और उसके अलावा तीन तरह के कर लेते थे, एक तो कृषि पर लेते थे, मवेशियों पर लेते थे और घरों पर लेते थे, ठीक है स्टूडेंट। तो अब हम इसके करते हैं क्वेश्चन आंसर। देखिए क्या है, यदि आप सल्तनत काल के इक्तादार होते तो आप कौन से कार्य करने होते? अगर आप होते तो बेटा क्या कार्य करते? देखो एक तो सैनिक अभियानों का नेतृत्व करना होता, इक्ता में कानून बनाना होता, उनकी व्यवस्था बनाए रखनी होती, राजस्व की वसूली करनी होती और इसके अलावा सैनिकों को तनख्वाह भी देते ना, जो राजस्व मिलता उसे सैनिकों को तनख्वाह भी देनी होती। तो ये कार्य आपके होते। तो आइए करते हैं बेटा इसका आंसर हम। तो आइए देखते हैं बेटा आंसर नंबर वन। देखिए यदि मैं सल्तनत काल में इक्ताफ होता, ठीक है, इक्तादार लिख दीजिएगा बेटा यहाँ पे। तो देखिए बेटा क्या कहा गया है यहाँ पे कि यदि मैं सल्तनत काल में इक्तादार, बेटा दार कर दीजिएगा यहाँ पे ना, वो मिस्टेक हो गया थोड़ा। यदि मैं सल्तनत काल में इक्तादार होता तो मुझे सैनिक अभियानों का नेतृत्व करना होता और अपने इक्तों में कानून व्यवस्था बनाए रखना होता। अगर यही काम थे ना देख तो इक्तादार के, तो क्या होगा, यदि मैं सल्तनत काल में इक्तादार, ठीक है, इक्तादार लिख दीजिएगा, इक्तादार होता तो मुझे सैनिक अभियानों का नेतृत्व करना होता और अपने इक्तों में कानून व्यवस्था बनाए रखना होता। अपने इलाकों में राजस्व की वसूली करनी होती, कर लेना होता था ना राजस्व का, अपने इलाकों में राजस्व की वसूली करनी होती। नेक्स्ट देखिए क्या होगा बेटा, राजस्व के रूप में मिली रकम से ही मैं अपने सैनिकों को तनख्वाह भी देता। देखो तीन काम है बेटा, इसका शॉर्ट आंसर नहीं हो सकता, आपको तीनों पॉइंट यहाँ पर लिखने होंगे। तो फर्स्ट एक बार फिर देख लेते हैं क्या है बेटा फर्स्ट पॉइंट इसमें।
देखिए क्या है बेटा, यदि मैं इक्तादार, यदि मैं सल्तनत काल में इक्तादार लिख दीजिएगा, इक्तादार होता तो मुझे सैनिक अभियानों का नेतृत्व करना होता और अपने इक्तों में कानून और व्यवस्था बनाए रखना होता, अपने इलाकों से राजस्व की वसूली करनी होती। और नेक्स्ट देखो क्या है, राजस्व के रूप में मिली रकम से ही मैं अपने सैनिकों को तनख्वाह भी देता। ठीक है, तो ये तीन पॉइंट हो जाएंगे बेटा इसके अंदर। ठीक है, अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आइए देखते हैं प्रश्न नंबर टू, अलाउद्दीन खिलजी के शासन में कर प्रणाली की विशेषताओं का वर्णन कीजिए। देखिए बेटा आपके क्वेश्चन भी लेंथी आते हैं, इस पे लिखा गया है कि वर्णन कीजिए या बताइए कौन-कौन से कार्य करने होते हैं, क्योंकि बच्चे कहते हैं कि मैम शॉर्ट आंसर करवाइए, तो बेटा थोड़े-थोड़े क्वेश्चन तो इतिहास में जो आपकी है इसके अंदर थोड़े-थोड़े क्वेश्चन लॉन्ग हो ही जाते हैं। इस पे देखिए बेटा आप ये पूरा पैराग्राफ लिखेंगे, आपका क्वेश्चन नंबर टू का आंसर होगा। अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में भू राजस्व के निर्माण और वसूली के कार्य को राज्य अपने नियंत्रण में ले आया। स्थानीय सामंतों से कर कर लगाने का अधिकार छीन लिया और स्वयं उन्हें कर देने के लिए बाध्य किया गया। वर्णन करना है ना बेटा, वर्णन में क्वेश्चन बड़ा हो जाता है। अब आप सिक्स सेवन्थ क्लास में आ गए तो क्वेश्चंस क्या होंगे, थोड़े थोड़े लेंथी होने शुरू हो जाएंगे। उस समय तीन तरह के कर लिए जाते थे, कृषि पर जिसे खराज कहा जाता था, जो किसानों की उपज का लगभग पचास प्रतिशत होता था, मवेशियों पर और घरों पर। ठीक है स्टूडेंट, तो ये है आपके सेकंड क्वेश्चन का आंसर। बच्चे आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है, वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.